Tuesday technical talk में आपका स्वागत है। Today's topic is candlestick pattern. अभी candlestick pattern एक अपने आप में बहुत ही बड़ा सब्जेक्ट है और उसमें बहुत सारे पैटर्न्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कर सकते हैं। एक टाइम पे हमको याद है कि हम कैंडलस्टिक पे पूरा दो दिन का कोर्स करते थे, आठ और आठ घंटे, कुछ ढाई सौ तीन सौ स्लाइड्स थी। अब तो काफ़ी सारे वीडियोस हैं मेरे खुद के भी और इस पे भी मैं प्रॉमिस करता हूँ कि मैं और भी वीडियोस बनाऊंगा। आज एक बेसिक पैटर्न्स देखते हैं और फिर एडवांस पैटर्न्स में भी जाएंगे कैंडलस्टिक पैटर्न। तो पहले समझ लेते हैं बेसिक पैटर्न क्या होता है। जनरली आप देखोगे कि ग्रीन और रेड कलर होता है, या कोई कोई सॉफ्टवेयर में ब्लैक और व्हाइट भी होता है, और अगर कोई कोई सॉफ्टवेयर में आप कलर को चूज भी कर सकते हो। तो ये जो चार चीज़ें होती है, ओपन, हाई, लो, क्लोज। अगर ओपन नीचे और क्लोज ऊपर है तो ग्रीन कलर हो जाता है, और जो बॉडी, जो कलर, जो ओपन और क्लोज के बीच में जो बॉडी दिख रही है, जो थिक पार्ट जो कैंडल जैसा है, उसको बॉडी बोलते हैं। और अगर ओपन ऊपर है और क्लोज नीचे है तो रेड हो जाएगा। और ऊपर का जो हाई और लो है, those are called the shadows, उसको शैडो या विक्स बोलते हैं। जैसे मोमबत्ती की जो ऊपर रहती है वो, that's shadow and body. Now इसमें बहुत सारे तरह के बॉडीज और बहुत सारे तरह के शैडोज होते हैं और उसी के ऊपर से उनके नए नए अलग अलग नाम हैं। और ये कैंडलस्टिक सबसे पहले मैं बता दूं कि ये इन्वेंट हुआ था जापान में, इसलिए इसको बोलते हैं जापानीज कैंडलस्टिक्स। और ये आ, कुछ इंडिया और पहले तो यूएस में आया, स्टीव निसॉन करके जो एक ऑथर है जिन्होंने बहुत ही बढ़िया किताब लिखी है जापानीज कैंडलस्टिक, उसमें सारे कैंडल पैटर्न्स को एक्सप्लेन किया गया है। बट ये जापान में कुछ 400-500 साल पहले इन्वेंट हुई थी। तो ये बहुत ही पावरफुल है, इससे पता चलता है कि बुल्स कंट्रोल में है कि बेयर कंट्रोल में। इसके पहले लोग बार चार्ट यूज करते थे, अब ऐसा हो गया कि bar chart was 2D, this becomes more of a 3D, आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन मिल रही है। चलिए देखते हैं कोई चार्ट होगा, अगर यहाँ पे आपको दिख रहा है ये बड़े, if you see there is a big black candle, big white candle, small body, small candle, small, ये पूरा जो एक इस पे पता चलता है कि बुल्स का कंट्रोल है कि बेयर्स का कंट्रोल है। बड़ा कैंडल है तो और व्हाइट है तो बुल्स का कंट्रोल है, बड़ा कैंडल और ब्लैक है तो बेयर्स का कंट्रोल है। शैडो है मतलब कोई कंट्रोल में नहीं, ऊपर शैडो है मतलब सप्लाई हो रहा है, नीचे शैडो है मतलब डिमांड आ रहा है। तो बहुत सारी चीजें हो सकती है। तो चलिए देखते हैं एक सिंपल, सबसे पहले जो कैंडल पैटर्न जो सबने आपने नाम सुना होगा, it's called doji. Doji मतलब ये जो नाम से, नाम जो है सारे वो जैप, जापानीज वर्ड्स है, तो उनके लैंग्वेज में है, बट काफी इंटरेस्टिंग है, काफी वियर्ड भी है। तो जापानीज कैंडलस्टिक में अगर आप देख रहे हो प्लस साइन, मतलब यहाँ पे बॉडी है ही नहीं, बॉडी नहीं है मतलब क्या है कि जहां पे मार्केट खुला वहीं पे बंद हो गया, राइट, मतलब कोई डिसीजन नहीं है, इनडिसिसिव कैंडल हो गई, मतलब यहाँ पे बुल्स भी स्ट्रांग नहीं है, बेयर्स भी स्ट्रांग नहीं है। अब ये डोजी अपने आप में न्यूट्रल कैंडल हो गया, बट अगर वो अप ट्रेंड के बाद आता है तो यहाँ पे वो मतलब क्या हो गया, बुल्स का पावर कम हो गया। आप देख रहे हो बुल्स का पावर एक दो तीन, अब सडनली बुल्स कंट्रोल के बाहर है और बेयर्स अंदर आने लगे। So it's a doji star which can be bearish, but हमेशा याद रखना डोजी कभी भी आए कहीं भी आए उसको कंफर्मेशन की जरूरत है। ऐसा भी हो सकता है कि बुल्स ने थोड़ा आराम कर लिया, पॉज ले लिया और फिर ऊपर कंटिन्यू किया। So doji can work as a pause, doji can work as a reversal, right, but confirmation is required. नीचे कंफर्म होगा तो रिवर्सल हो गया, वापस ऊपर चला गया तो कंफर्म कंटिन्यूएशन पैटर्न बन जाएगा, पॉज हो गया। सो डोजी बुलिश, डोजी बेरिश, और वैसे ही आप देख रहे हो अप ट्रेंड के बाद डोजी आ रहा है, यहाँ पे डोजी है अप ट्रेंड के बाद और उसके बाद ट्रेंड चेंज हो रहा है। वैसे आपको आवरली चार्ट पे, इंट्राडे चार्ट पे भी दिख-, देखने को मिलेगा काफी सारे डोजीज, नीचे भी है ऊपर भी है। So the more you find that means it is an indecision, it can work as reversal, it can work as pause, मतलब पॉज का काम भी करेगा और रिवर्सल का काम भी करेगा। फिर डोजी स्टार बुलिश, वैसे ही जैसे ऊपर में आता है वैसे नीचे में आएगा। डाउन ट्रेंड में कौन स्ट्रांग है, बेयर्स, रोज नीचे ही बंद आ रहा है, बेयर्स का कंट्रोल है, लेकिन इस दिन बेयर्स का कंट्रोल नहीं है, मतलब बुल्स का कंट्रोल बढ़ गया है, राइट। सो यहाँ से रिवर्स होने का चांस है। यहाँ पे भी मुझे चाहिए कि कंफर्मेशन मिले, अगर डोजी के ऊपर जाएगा तो हम बाय करेंगे, डोजी के नीचे स्टॉप लॉस लगाएंगे, सिंपल सिस्टम हो गया, right. So this are all small body और नो बॉडी कैंडल डोजी। तो यहाँ पे बॉटम के बाद डोजी, बड़े बहुत बड़ा डाउन ट्रेंड और डोजी देखने को मिलता है, कंफर्मेशन के बाद ट्रेंड चेंज हो रहा है, राइट। और एक डोजी, वैसे आपको बहुत सारे मिलेंगे बहुत सारे चार्ट्स पे। अब मैं चाहता हूँ कि आप प्रैक्टिस करना शुरू कर दें। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को बोलता हूँ कि अगर आपको एक अच्छा टेक्निकल एनालिस्ट बनना है तो हंड्रेड चार्ट्स अ डे, सौ चार्ट दिन में देखना है। और ये अगर आप स्टार्टिंग में शायद दो तीन घंटे लग जाए, चार घंटे लग जाए, धीरे धीरे करके टाइम कम हो जाएगा और एक स्क्रिप्ट और ये, ये सब्जेक्ट पे आपकी मैस्ट्री आना शुरू हो जाएगी, right. Then there is something called as bullish harami. Now ये वर्ड जापानीज है, उसमें मीनिंग है कि ये जो बॉडी है, bulls bears are in control और सडनली ऊपर खुल के ऊपर जा रहा है, मतलब बुल्स बेयर्स का कंट्रोल निकल गया और बुल्स का कंट्रोल आने लगा। And this is a small body within this body. Harami in Japanese means pregnant, so this like a small baby to this, this like a reversal pattern. अब ये बुल बेयर ट्रेंड को हॉल्ट कर दिया और नया ट्रेंड करने की शुरू कर रहा है, राइट। इसमें भी मुझे कंफर्मेशन चाहिए, हमेशा राइट डाउन एक one thumb line thumb rule for candlestick, small body needs confirmation. ये स्मॉल बॉडी कैंडल्स होते हैं जैसे doji, harami, shooting star, hammer, spinning top, ये सारे स्मॉल बॉडीज है और सबको कंफर्मेशन की जरूरत पड़ेगी, राइट। यहाँ पे जैसे बुलिश हरामी, यहाँ पे जैसे डाउन ट्रेंड के बाद smile का small baby to the previous candle, small baby, bullish harami pattern, right. I your homework for today is कि आज जो भी आपने पैटर्न सीखा है उसकी आप सौ सौ पैटर्न ढूंढ के निकालोगे चार्ट्स पे, अलग अलग चार्ट्स पे, तो आपको ये और स्ट्रांगली समझ में आ जाएगा। जैसे हर एक पैटर्न की एक बुलिश और बेरिश पैटर्न होती है, जैसे रिवर्स पैटर्न, तो वो बुलिश हरामी था, ये बेरिश हरामी है। यहाँ पे भी कौन स्ट्रांग है, बुल, और सडनली बुल्स का पावर कम हो गया, नीचे खुला, और स्मॉल कैंडल, तो ये अलर्ट कर रहा है हमको कि अभी ट्रेंड चेंज हो सकता है, और ट्रेंड चेंज होगा तो वो कंफर्मेशन देगा, तो हमको बुलिश बेरिश हरामी यहाँ पे दिख रहा है। अब आप देखोगे कि ये व्हाइट कैंडल पे हमको ऐसा कोई अंदाजा नहीं था कि कल से नीचे जाएगा, ऐसा लगता है अरे कल भी और ऊपर जाएगा क्योंकि इतना स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग है। But overnight development, world market policy, कुछ भी चेंज हो गया और नेक्स्ट डे नीचे खुला। सो दैट्स वेयर। और इसके साथ एडिशनली मैंने यहाँ पे लगाया नहीं, बट आप जैसे आरएसआई के वीडियो देखते हो, यहाँ पे डाइवर्जेंस भी हो सकता है, बॉलिंजर बैंड का वॉलेटिलिटी डाइवर्जेंस भी हो सकता है, वॉल्यूम डाइवर्जेंस भी हो सकता है, ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस भी हो सकता है। So all those things can combine together. So eastern pattern and western tool combine together gives a great signal. Eastern Japanese और वेस्टर्न ट्रेंड लाइंस, आरएसआई, ये सारे tools. Bullish, bearish harami again perfect after a strong rally, inside candle, it's like an inside candle, you can also call it inside candle or you can call it harami, right? उसके बाद एक ग्रीन कैंडल है, वो सिंपल है। डाउन ट्रेंड के बाद अगर बड़ा ग्रीन आता है उसका मतलब क्या, अभी बुल्स पावर में आ गए, सिंपल है। ये आपको कहीं पे भी देखने को मिलेगा, ट्रेंड रिवर्सल पे देखता है। जैसे ये डाउन ट्रेंड के बाद बड़ा व्हाइट, ये डाउन ट्रेंड के बाद बड़ा ग्रीन, ये डाउन ट्रेंड अप ट्रेंड में है, बट उसके बाद देख रहे हो यहाँ पे harami and that small doji, trend reverse हो गया। सो ये बुलिश कैंडल बॉटम पे आएगा तो हमको रिवर्सल का सिग्नल देगा, अगर रैली के बाद आएगा तो वो शायद एग्जॉशन का भी सिग्नल हो सकता है, मतलब ये ट्रेंड खत्म हो रहा है अभी, right? Very white, very strong white candle और green candle. Same way we have the black candle, the red candle, bearish candle. आप जब मार्केट गिरता है तभी आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे, जैसे वन टू थ्री यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है, यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। So those are in bears are in control. Bears are मतलब पूरा दिन मार्केट को नीचे हैमर करके रखा है और बेयर्स सेल कर रहे, सेल कर रहे, सेल कर रहे, मतलब आपको क्लियरली पता चल रहा है कि यहाँ पे बेयर्स का कंट्रोल है, इसमें हम लोग जाके बाय नहीं करेंगे। इनफैक्ट यहाँ पे देखेंगे कि शॉर्ट कैसे कर सकते हैं, पुट कैसे बाय कर सकते हैं, right? So this are all big whites. Now this very interesting candle, this called bullish engulfing, मतलब डाउन ट्रेंड है, दूसरे दिन भी मार्केट नीचे खुलता है बट पहले वाले कैंडल को एनगल्फ करके ऊपर बंद आता है, मतलब बेयर्स को उन लोग ने पूरा एनगल्फ कर दिया और अभी बुल्स ने बोला कि अभी मेरा, मेरा टाइम आ गया और मैं कंट्रोल में हूँ, तो अब मैं ये रिवर्स, ये बड़ा कैंडल है, इसको कंफर्मेशन की जरूरत नहीं है। Small body needs confirmation, long body doesn't need confirmation. ये लॉन्ग बॉडी है, तो वैसे लॉन्ग बॉडी में और भी कैंडल्स है, बट आज हम बुलिश एनगल्फिंग की बात कर रहे हैं। So you'll see that after a down trend you see a bullish engulfing, trend changes. यहाँ पे भी ऑलमोस्ट बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न है। वैसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएंगे, जितना ज़्यादा आप उसको स्टडी करोगे उतना आपको ज़्यादा फायदा होगा और इसको समझने में आसानी होगी। हर एक कैंडल का ऑपोजिट कैंडल होगा, जैसे बुलिश एनगल्फिंग है तो बेरिश एनगल्फिंग भी होगा। अप ट्रेंड स्ट्रॉन्ग बुल्स, और ऊपर खुलने के बाद बुल्स का ताकत नहीं था, वो bulls gave away and bears का ताकत बढ़ गया, बेयर्स ने सेलिंग चालू कर दिया और उसके पहले वाले बुल्स को पूरा एनगल्फ कर दिया। That's a bearish engulfing pattern. और यहाँ से डाउन ट्रेंड की शुरुआत होती है। तो यहाँ से आप सेल करोगे, शॉर्ट करोगे, अपना लॉन्ग बेच दोगे, कॉल बेच दोगे, पुट खरीद लोगे, जैसे भी कर सकते हो, इसको एडवांटेज ले सकते हो, right? So you'll see bearish engulfing right at the top of the market and then start the downtrend. Bearish engulfing right at the top of the market, uptrend के बाद bearish engulfing, right? Bearish engulfing, bearish engulfing, back to back, double top, doji भी है, मतलब एक साथ बेरिश कैंडल आने लगे, मतलब मार्केट में कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ हो रहा है, right? Right, and this is one of the best books on candlestick by Steve Nison called Japanese Candlestick. You should read this book. अगर आपको सारे कैंडल्स को और डिटेल में समझना है और पढ़ना है तो कम से कम पाँच छह बार पढ़ोगे तो और क्लियरली समझ में आएगा, राइट? सो ये था episode number one on candlestick pattern. Tuesday technical talk Hindi को इतना बढ़ावा देने के लिए और ये चैनल को बढ़ावा देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ कि आपको ये सारी चीज़ें पसंद आ रही है। ये सारे वीडियोस इंग्लिश में भी है, इंग्लिश चैनल पे, मलकानजू पे, और ये आपके लिए स्पेशली स्टार ट्रेडर चैनल पे हम लोग लेके आ रहे हैं। और सबसे बड़ा गुड न्यूज़ अगर आपने नहीं सुना है तो A B C T anybody can trade program जल्दी आ रहा है। डेट चेक करें लिंक पे क्लिक करके। और अगर आपको अगर ये चैनल पसंद में आ, आ रहा है, अगर एक पूरा तीन दिन का सुबह नौ से लेके शाम को छः बजे तक तीन दिन का पूरा एक वर्चुअल प्रोग्राम देखना है, जो लास्ट टाइम हमने किया था तभी चौबीस सौ लोग ने अटेंड किया था, सेवन कंट्रीज सिक्सटी फाइव सिटीज से अटेंड किए थे और बड़े बड़े की नोट स्पीकर आए थे, डॉक्टर विवेक बिंद्रा, गौर गोपाल दास जी, आशीष चौहान जी, ये सारे लोग आए थे लास्ट एबीसीटीज में। इस बार भी आ, बहुत लोग आ रहे हैं। तो अगर ये प्रोग्राम आपको करना है तो आप A B C T dot com पे जाके चेक करें। वहाँ पे तीन तरह के टिकट है, आपको कोई भी टिकट लेना है ले सकते हो, बट और पूरा फैमिली बैठ के देख सकता है और पूरा हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा। And I tell you it's not only about trading, खाली ट्रेडिंग पे नहीं है, पूरा माइंडसेट पे, it's a life transformation program. So make sure you get your ticket well before in advance, ताकि आप एबीसीटी को अटेंड करो और मिस ना करो। तो मिलेंगे एबीसीटी में और अगले एपिसोड में, तब तक के लिए good luck and good trading.